आप देख सकते हो ये नोटिफिकेशन जो है south eastern central railway Bilaspur division में आई हुई है और इसमें हम लोग सारी चीज़ें डिटेल में डिस्कस करेंगे। और यदि आप इस चैनल पर नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे आपको एवरी डे government job से रिलेटेड नोटिफिकेशंस मिलते रहे। तो यहाँ पे हम लोग देख लेंगे ये वैकेंसी आपका जो है apprentice वाला है और यहाँ पे आपको जो है इस वेबसाइट पे जाके 11 सितंबर से 10 अक्टूबर तक आपको फॉर्म फिल करना है। तो आपके पास ऑलमोस्ट एक महीने है, तो आप अच्छे से फॉर्म फिल कीजिए। और इसमें जो है कोई भी एग्ज़ाम नहीं है, ना ही कोई इसमें एप्लीकेशन फ़ी है। तो अच्छी अपॉर्चुनिटी है आप लोगों के लिए, यदि आप लोग एलिजिबल हो तो फॉर्म को ज़रूर फिल कीजिए। और यहाँ पे हम लोग देख लेंगे आपका जो है, यहाँ पे आप देख सकते हो डिफरेंट डिफरेंट ट्रेड में डिफरेंट डिफरेंट वैकेंसीज़ हैं। तो यहाँ पे टोटल वैकेंसी की बात करें तो आपका जो है 432 वैकेंसीज़ हैं। और यहाँ पे हम लोग देख लेंगे क्वालिफिकेशन, तो आपका जो है मिनिमम टेंथ पास होना चाहिए और साथ में आपका जो है आईटीआई होना चाहिए। जिस ट्रेड में आप फॉर्म फिल करोगे उस ट्रेड से आईटीआई होना चाहिए, तभी आप फॉर्म फिल कर सकते हो। और यहाँ पे हम लोग देख लेंगे एज, तो आप यहाँ पे देख सकते हो 15 ईयर आपका मिनिमम एज होना चाहिए और मैक्सिमम एज आपका 24 ईयर से कम होना चाहिए। और यहाँ पे एस सी एस टी के लिए 5 ईयर छूट होगा, ओबीसी वाले के लिए 3 ईयर का छूट होगा और ex serviceman and P W D candidate के लिए यहाँ पे 10 ईयर तक का छूट होगा एज में। और यहाँ पे हम लोग देख लेंगे आपका जो है कॉन्ट्रैक्ट, ये आपका देख सकते हो यहाँ पे ट्रेनिंग पीरियड जो होगा वो 1 ईयर का ट्रेनिंग पीरियड होगा और इसके दौरान आपको सैलरी भी मिलेगी और इसमें सर्टिफिकेट भी आपको मिलेगा। और यहाँ पे हम लोग देख लेंगे आपका सिलेक्शन प्रोसेस, तो इसमें जैसा मैंने अभी बताया इसमें कोई भी एग्ज़ाम नहीं है। तो यहाँ पे मैट्रिक के रिजल्ट से 50% वेटेज होगा और यहाँ पे आईटीआई से आपका जो है 50% वेटेज होगा, दोनों से आपका जो है यहाँ पे इक्वल वेटेज होगा। और यहाँ पे देख लेंगे हम लोग मेडिकल एग्जामिनेशन, तो यदि आप सिलेक्ट हो जाते हो तो यहाँ पे जो है आपको डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के टाइम आपको मेडिकल सर्टिफिकेट सबमिट करना होगा। और, और इस नोटिफिकेशन में कुछ नहीं है। और यदि आपको इस नोटिफिकेशन में कोई भी डाउट होता है तो आप कमेंट कर सकते हो, मैं आपको सजेस्ट करूँगा। तो thank you for watching this video.